ये जंगल सोनापुर का था। आइए आज की कहानी सोनापुर के तोते और Kaoo के बारे में है। Totta Miyan गर्मी में इधर उधर भटक रहे थे कि कुछ खाने को मिल जाए। बहुत ज़्यादा तलाश करने के बाद Totta Miyan की नज़र एक केक पे पड़ी। Totta Miyan ने केक उठाया और अपने घोंसले की तरफ रवाना हुए। रास्ते में Totta Miyan को उनके बेस्ट फ्रेंड Kaoo मिल गए।
और Totta Miyan, अकेले अकेले पार्टी हो रही है।
कहाँ भाई, दो दिन से कुछ खाया नहीं है, बड़ी ही मुश्किल से केक मिला है, आज पेट भर के खाऊंगा।
कुछ हिस्सा मुझे भी दे दो।
Totta Miyan,
जा भाई, अपने लिए खुद ढूंढ कर खाना ला, तुझे तो मुफ्त की रोटी तोड़ने की आदत पड़ गई है।
तू तू कौन सा मेहनत करके खाता है, कभी इधर से तो कभी उधर से।
इस तरह से Totta Miyan aur Kaoo की लड़ाई हो गई। वो एक दूसरे को बुरा भला कहने लगे एक केक के टुकड़े के चक्कर में। इतने में चील और चिड़िया वहाँ से गुजर रहे थे। वो दोनों दोनों भी Kaoo और Totta Miyan की लड़ाई छुड़ाने के लिए आ गए। लड़ाई रोकने के लिए बार बार चिड़िया Totta Miyan को समझाती और चील Kaoo को, लेकिन वो तो बस दोनों लड़ने में मसरूफ़ थे। लड़ते लड़ते दोनों पुरानी बातों का जिक्र करने लगे।
बस बस बहुत हुआ Totta Miyan, एक केक का टुकड़ा तो तुम मुझे दे नहीं सकते और करते हो ऐसी बड़ी बड़ी बातें।
चील बहन, तुम अपने घर उस दिन साफ करके गई थी ना, और आप वापस आने पर सब कुछ गंदा था। वो Kaoo ने किया था, उसी ने ही सारा दावत का खाना की जमीन पर गिराया था। Totta Miyan, बस बस बस, तुमने भी तो बरसात में चिड़िया को झूठ कहा था कि उसके घर में जब गांव में चोरियां हो रही थी तो तुमने बोला नहीं था शेर के लिए कि वो चोरियां कर रहा है सबके घर में,
बस बस बस, तुमने भी तो बरसात में चिड़िया को झूठ कहा था कि उसके घर मेहमान हैं। तुमने जगह नहीं दी थी रात को चिड़िया को रहने के लिए, और मुझे भी मना किया था कि चिड़िया को घर में नहीं रखना। तो मेरे को मशवरा किसने दिया था इस बात का? अगर मैंने शेर के ऊपर नाम लगाया तो तुम्हें बचाने के लिए लगाया।
और पूरे गांव में शोर शराबा हुआ था, तो चोरियां भी तो तुम ही कर रहे थे।
ओ है, तुम तो कितने तेज हो, तुमने तो सारी बातें मुझे बोल दी।
और जो तुमने गंदे कबूतर का शरबत नमकीन किया था, जंगल सब तुम्हारा शरबत पीने आए था के। ओहो हो, तुमने भी तो मुझे बताया था चिड़िया के घर चार बच्चे पैदा हुए हैं, और तुमने ही उल्टा था चिड़िया का घोंसला।
इन दोनों की लड़ाई में इन दोनों को एहसास ही नहीं हुआ कि वो एक दूसरे को बुरा भला बोलते बोलते एक दूसरे की सारी पोलें खोल चुके हैं। इस लड़ाई के बाद तमाम जंगल के जानवरों ने Totta Miyan aur Kaoo को जंगल से बाहर उठा के फेंक दिया।
तो प्यारे बच्चों, लालच बुरी भला है और एक दूसरे के लिए बुरे काम भी नहीं करना चाहिए। क्या हुआ, दोनों के दोनों जंगल से निकल गए। अगर Totta Miyan थोड़ा सा केक Kaoo को दे देते और अगर Kaoo अपनी ज़बान बंद रखता तो ऐसा कुछ नहीं होता। तो हमेशा अच्छे दोस्तों की सोहबत में रहें और अच्छे दोस्त बनाएं। चलें जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को भी लाइक करें।